हमारा केवाल इतना गुणा है क्योंकि हम राष्टे लोगदल से आते हैं और राष्टे लोगदल के कार्या कर जाएं पूर्विधाय कुमेश मलिग जी ये लोग जो है पूरा निरंतर अपना परियास कर रहे हैं दबाव बना रहे हैं कि अधिकार सीज़ करने के मामले में सियासत गर्मा गई है पूर्व पर्मुक विनोद मलिक खूक गर्जे और मुझफर्णकर सांसद एवं केंद्रे राज्यमंत्री संजीव बालियान और पूर्विधायक बुढ़ाना उमेश मलिक पर आरोप लगाए हैं देसल ब्लोक पर्मुक पालो देवी पूर्व पर्मुक विनोद मलिक की मा है पिछले सता ही पूर्व पर्मुक अजीस सिंग की सिकायत पर सासन से कारवाई हुई थी और पर्मुक पालो देवी के वित्य अधिकार सीज कर दिये गए थे आरोप है कि सरकारी धन का गबन क्या गया है तीन साल पहले हो चुके कार्यों को नए सीरे से दिखाया गया है पूर्व पर्मुक विनोद मलिक ने प्रहस्वारता कर कहा कि जिस दिन से उनकी मा था पर्मुक बनी तबी से छेतर की जनता विकास को लेकर लड़ाई लड़ रही है संजी बालियान और उमेज मलिक निरंतर दवाव बना रहे है इनोंने ही ब्लोक पर्मुक के खिलाब अनुचित रिपोर्ट सासन को विजवाई है हमारा सिर्फ इतना गुना है कि हम राष्टे लोगदल के सिपाई है लाष्टे लोगदल का जंडा हम कभी जुगने नहीं देंगे जिन कामों को मुद्दा बनाया गया है वो पूर पर्मुक अजीत उर्फ बबलु के कारेकाल के ही थे जो सिकायत करता है मान्य मंत्री संजीब बाल्यान जी और पूर विधाय कुमेश मलिक जी यह लोग जो है पूरा निरंतर अपना परियास कर रहे हैं दबाव बना रहे हैं और दबाव बना करके यहां एक जिला अधिकारी मोदय से एक रिपोर्ट जो अनुचित है वो भिजवाने का काम किया और उस पर हमारी मम्मी के अधिकार सीजुए और जिस आधि जो कंप्लेंट करता था केवल वो पहले पूर बलाग परमुकता उसी के टाइम के टेंडर थे उसी टाइम के प्रस्तावते उसी के टाइम पर कार्या समाप हो गया था जब काम सारा उन लोगों ने किया हमारी समझ में यह नी आई हमारी जांच कुस बात की और जो है उसमें जांच में जिला अधिकारी के दुआरा संस्तुति की गई थी गई ती ग्रीडियो और हमारी मम्मी जो पालो देवी जो बलाग परमुक है दोनों की संयूकत रूप से वहां उनको अधिकार वह करने के लिए उनकी खिलाब कारवाय करने के लिए के वाल certains के खिलाप टारवाय हुई हमारी अधिकारhini के से जहillery कोई जो मिर्यडियो के मर्यादा एक आप कशो नहीं है यह परम पराप पड़े कियोंकि यह दबाव की करायनीति अगर को बोलेगा तो उसके खिलाब मुकत्मे होंगे, उसके खिलाब कारवाई होगी, सरकार की नीती है, और केवल केवल, हमारा बस यही एक, इससे आप कुछ भी माल लीजिए, जो हम राष्टे लोगदल से आते हैं, केवल, हमारी अगर कारवाई, हमारी पर दबाव है, इन्होंने मंत्री जी की विचारधारओ में रहते हैं, और वुण की विचारधारओ में, रहते हुए, हम विकास लोगों का कराते हैं, और वह हमेशा कराएंगे, जब तक हमारे दम में तब रहेगा तो हम राष्टे-लोगदल का जण्डा कभी छुखने ने देने, बुरहानादी है अब मांग क्या है क्या चाहते हैं अब तो हमारे राष्टे अद्धक्स हैं राष्टे अद्धक्स हैं हमारे जो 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 निना लेंगे और हमारे जो जिला अद्धक्स हैं जो उनको निर्देश करेंगे उसी के अनुसार अगली कारवाई होगी और कुछ लगरा मुझे ऐसा कि विनोध मलिक ने यह भी आरोप लगाया है कि केंद्रे मंत्री चेतर का विकास नहीं चाहते हैं 18 महा में ब्लोक पर्मुक ने जितनी बार भी मिटिंग बुलाई उसमें संजीव वालियान के दबाव के कारण कोई अधिकारी नहीं आया साथ ही यह भी कहा कि इस सरकार चे नियाय की उमीद नहीं है इसके बीच में हमने जितने भी मिटिंग बुलाई यह मान्य यहां के जो सानसत बान्य संजीव बालियान जी जो आज केंद्रे मंत्री के पदपर है वो इस चेतर का विकास नहीं चाहते हमको यह समझ में नहीं आया इस चेतर की जनता की समझ में यह नहीं आया कि आप लोगों ने ठारा मेंने तक विकास को प्रभावित रखा कोई विकास नहीं होने दिया और हमारी मम्मी जो पलाग परमुख है उसका जो कारिय छेतर है उसने जितने भी मिटिंग यहां पर बुलाई कि एक भी मिटिंग में किसी अधिकारी दाने की जोखिम नहीं उठाई और जब हमने बात की अधिकारियों से क्यों आप मिटिंग क्यों नहीं मिटिंग मारें क्यों ही मिटिंग कराना चाहते उनने पता सबस्त बताया कि राज्य मंत्री संजी पालियार जी का दबाव है और जो हमने फिर शीडियो साहब से बात की जिला दिकारी मोदे से बात की कई भार बात की करीब जो है तस राउंड बात हुई होगी इस सम्मंद में उन लोगों ने क्यों चैना इस विर करले कई रहते हैं लोकые मृट लिखें तो स्टुरी Bowl कुर्ण छेत्री के शेयर ढलर करने करने एक जोटी रिपोर्ट जब आत्मी जब किसी नँए काम नहीं किया तो उसकी जाच का क्या मतलब था काम हो तो जाच हो और फिर भी हम मानते हैं अगर जाच कराई भी तो ठारा मेंने तक जाच के नाम पर लोगों को भगा करके लोगों का विकास नहीं होने दिया